हाँ जी, तो आ गए आप लोग डे टू पे। एक बात ध्यान रखना, इस सीरीज का सबसे ज्यादा फायदा सिर्फ उस बच्चे को होगा जो कंसिस्टेंट होगा और 15 दिन तक डेली बैठ के वीडियोस देखेगा सारी की सारी। वीडियोस आप लोग को पता है 5 बजे, 7 बजे, 9 बजे आ रही हैं, तो बीएसटी, अकाउंट्स और इको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है और बहुत ही शानदार तरीके से आपको मेरे साथ साथ तैयारी करनी है। तो जाओ जाके अटेंडेंस लगाओ कमेंट सेक्शन में और हम शुरू करते हैं एक नया दिन एक नए चैप्टर के साथ जो कि है चैप्टर नंबर 10 Internal ट्रेड। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। अब हम लोगों ने ये तो पढ़ा था बेटा जी कि ट्रेड क्या है। तो सर क्या होता है ट्रेड? व्यापार करना, buying and selling of goods and services. कल हम लोगों ने इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में पढ़ा था कि जब व्यापार होता है दो देशों के बीच में, एक्सपोर्ट हो रहा है, इंपोर्ट हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, उसको हमने इंटरनेशनल ट्रेड बोला था। अब Internal ट्रेड क्या होगा सर? नाम में ही है, जो ट्रेड हमारे देश के अंदर अंदर हो रहा है, है ना। It means buying and selling of goods and services within the boundaries of a nation, इसको हम Internal ट्रेड बोलते हैं। ठीक है, अब Internal ट्रेड में कितने तरीके के ट्रेड होते हैं? दो तरीके के, एक होलसेल, एक रिटेल। जब भी कोई इंडिविजुअल बल्क में किसी सामान को खरीद रहा है या बेच रहा है, बल्क में, ज्यादा क्वांटिटी में, उसको होलसेल ट्रेड बोलते हैं। होलसेल ट्रेड करने वाले इंडिविजुअल को क्या बोलते हैं? होलसेलर, राइट। और जहां पे सिंगल पीस में एक एक चीज को ही आप जाके ले रहे हो, उसको हम रिटेल ट्रेड बोलते हैं। और जो रिटेल ट्रेड करता है उसको हम क्या बोलते हैं? रिटेलर। ठीक है, तो देखो लिखा हुआ है wholesale trade refers to buying and selling of goods and services in large quantities. The person who carries on this trade is known as wholesaler. और वहीं पे रिटेल ट्रेड में रिटेलर गुड्स खरीदता है लार्जर क्वांटिटी में होलसेलर से और स्मॉल क्वांटिटी में बेचता है कंज्यूमर को, राइट। चलो अब आती है बच्चों होलसेलर्स क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो सर्विसेज में बच्चों आप लोग कोई भी चार चार सर्विसेज याद रख सकते हो, क्योंकि इससे बड़ा क्वेश्चन आना नहीं है। तो कोई भी चार चार सर्विसेज आपको याद रख लेनी है। ठीक है, सबसे पहले होलसेलर। अब समझो, देखो सबसे पहले होता है मैन्युफैक्चरर। मैन्युफैक्चरर कौन होता है? जो सामान बनाता है। मैन्युफैक्चरर से कौन खरीदता है? होलसेलर, जो कि बल्क में खरीदता है। होलसेलर से कौन खरीदता है? रिटेलर। और रिटेलर किसको बेचता है? कस्टमर को। तो ये चेन होती है बच्चों, सबसे पहले मैन्युफैक्चरर, फिर होलसेलर, फिर रिटेलर और फिर कस्टमर। अब हम होलसेलर की सर्विसेज की बात करेंगे तो होलसेलर सर्विसेज किसको देगा? मैन्युफैक्चरर को और रिटेलर को। तो वही सर्विसेज यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो देखो सबसे पहले मैन्युफैक्चरर को क्या-क्या सर्विसेज देगा? उसकी मदद करेगा लार्ज स्केल प्रोडक्शन करने में। सर ये कैसे मदद करेगा? भाई एक बात बताओ, अगर ये बल्क में सामान उठाए ही ना तो ये बल्क में प्रोडक्शन कैसे करेगा, है ना? तो मैन्युफैक्चरर खुल के प्रोडक्शन कैसे कर पाता है? क्योंकि मैन्युफैक्चरर को आइडिया होता है कि हाँ यार मैं सामान बनाऊंगा, होलसेलर ले लेगा, मेरा सामान वेस्ट नहीं होगा, राइट। तो ये सबसे पहले फैसिलिटेट करता है लार्ज स्केल प्रोडक्शन, हेल्प करता है प्रोडक्शन करने में मैन्युफैक्चरर को। दूसरा, मैन्युफैक्चरर की मदद करता है मार्केटिंग करने में। मार्केटिंग का क्या मतलब है? उसके प्रोडक्ट को बिकवाने में, लोगों की नॉलेज तक ले जाने में, घर घर तक ले जाने में किसका रोल होता है? मैन्युफैक्चरर ने तो बना दिया, अब भैया मार्केट में बिकेगा कैसे, कौन बिकवाएगा? वो बिकवाता है होलसेलर। स्टोरेज, अब जब सामान बन गया है तो होलसेलर खरीदेगा, खरीदेगा तो अपने पास स्टोर भी करेगा, है ना। तो इसकी टेंशन खत्म मैन्युफैक्चरर की कि मैं बनाऊंगा तो कहां रखूंगा, बनाओ और होलसेलर को दो, होलसेलर अपने आप स्टोर करेगा। तो स्टोरेज की टेंशन भी सारी किसने ले ली? होलसेलर ने ले ली। बियरिंग रिस्क, अब जिसने अपने पास स्टोर कर लिया रिस्क भी उसी का हो गया, है ना भाई। चोरी होगा तो भी उसका, आग लगेगी तो भी उसकी, कोई नुकसान होगा तो भी उसका। तो इतने सारे रिस्क से कौन बच गया? मैन्युफैक्चरर तो बच गया, राइट। फाइनेंशियल असिस्टेंस, कई बार जो होलसेलर है वो मैन्युफैक्चरर को एडवांस में पैसा प्रोवाइड करते हैं कि लो भैया प्रोडक्शन कर लो। तो मैन्युफैक्चरर को किसी भी तरीके की टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती पैसे से रिलेटेड, तो वो सारा पैसा कहां से आ जाता है? होलसेलर से आ जाता है। एक्सपर्ट एडवाइस, एक्सपर्ट एडवाइस कौन देता है? होलसेलर देता है, क्योंकि होलसेलर मार्केट में बैठा है, उसके पास रिटेलर अलग-अलग तरीके की डिमांड लेके आता है कि ऐसा प्रोडक्ट चाहिए, इस तरीके का प्रोडक्ट चाहिए, इसकी डिमांड है, तो वो एक्सपर्ट एडवाइस देता है किसको? मैन्युफैक्चरर को कि भैया ऐसा बनाओ, ये ज्यादा बिकेगा, राइट। अब ऐसे ही होलसेलर रिटेलर को क्या सर्विसेज देते हैं? Number one, availability of goods. जब भी आपको गुड्स चाहिए आप होलसेलर के पास आओ, होलसेलर आपको अवेलेबल करा के देगा, जितनी क्वांटिटी चाहिए उतनी क्वांटिटी। तो अवेलेबिलिटी सबसे पहले मेक श्योर करता है होलसेलर। दूसरा, मार्केटिंग सपोर्ट। जैसे मार्केटिंग इसके लिए कर रहा था वैसे ही मार्केटिंग इसके लिए भी करता है। बहुत सारा प्रमोशन, बहुत सारा एडवर्टीजमेंट, बहुत सारी कैंपेन्स होलसेलर्स चलाते हैं ताकि प्रोडक्ट बिके। प्रोडक्ट बिकता है तो अल्टीमेटली रिटेलर्स का भी प्रॉफिट बनता है, है ना। आगे आ रहा है ग्रांट ऑफ क्रेडिट। अगर रिटेलर को सामान खरीदना है तो रिटेलर होलसेलर के पास आते हैं, उधार में खरीदते हैं, पहले बेच लेते हैं फिर पैसा देते हैं। तो रिटेलर को ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है कि वो उधार में ले सकता है किससे? होलसेलर से, और होलसेलर फिर फर्दर बाद में रिकवरी करता है अपने पैसे की। रिस्क शेयरिंग, अब भैया रिस्क बट गया है ना। देखो पहले रिटेलर का रिस्क था, सर कैसा रिस्क था कि सामान नहीं बिका तो होलसेलर बोलता है कोई बात नहीं, नहीं बिका तो वापस दे देना। तो रिस्क बट गया या नहीं बट गया? रिस्क शेयर कर लिया इन्होंने आपस में कि बिकेगा तो बढ़िया, नहीं बिका तो कोई बात नहीं, रिटर्न कर देना। उसके बाद स्पेशलाइज्ड नॉलेज, अब होलसेलर रिटेलर को देता है उस प्रोडक्ट के बारे में स्पेशलाइज्ड नॉलेज, ये प्रोडक्ट ऐसे बिकेगा, ऐसे ऑपरेट होगा, इस तरीके से इसको मार्केट करना चाहिए। तो ये सारी सर्विसेज होलसेलर प्रोवाइड करता है किसको? रिटेलर को। कोई भी चार चार सर्विसेज बच्चे जो आप याद रख पाओ आप याद कर सकते हो, ठीक है जी।
अब आता है services of retailers. Sir retailer किस किस को सर्विस देगा? तो देखो रिटेलर के टच में कौन होगा? रिटेलर के टच में सबसे पहले होलसेलर होगा और बाद में कस्टमर होगा। तो सबसे पहले तो कस्टमर को ही देख लो रिटेलर क्या दे रहा है। एक कस्टमर को गुड्स अवेलेबल करा के रखता है। अब भैया मुझे अगर शैम्पू लेना है, मुझे अगर चाय पत्ती लेनी है, मुझे अगर मिल्क लेना है, तो वो रिटेलर अवेलेबल रखता है मेरे लिए। तो गुड्स अवेलेबिलिटी का ध्यान कस्टमर के लिए कौन करता है? रिटेलर। वाइड सिलेक्शन, रिटेलर के पास बहुत सारी चॉइस होती है। अब तुम्हें शैम्पू लेना है, अगर तुम एक रिटेलर के पास जाओ दस तरीके का शैम्पू दिखा देगा कि लो भैया देख लो कौन सा चाहिए। वहीं तुम अगर होलसेलर के पास जाओगे तो वो वैरायटी नहीं देगा, वो बोलेगा भैया मैं तो पूरी पेटी बेचूंगा, पहली बात मैं एक आधा पीस तो दूंगा नहीं, दूसरी बात मेरे पास बहुत सारी कंपनीज नहीं है, एक दो कंपनीज है, बताओ लेनी है तो, है ना। तो वैरायटी कस्टमर को कौन देता है? रिटेलर देता है। कन्वीनियंस देता है। कन्वीनियंस कैसे देता है? बहुत सारी फैसिलिटीज देता है। कस्टमर को बोलता है भैया ले जाओ, पसंद आया रख लेना, नहीं तो वापस कर देना। उसके साथ साथ उधार देता है कस्टमर को, कस्टमर को एश्योरेंस देता है, कस्टमर को ट्रस्ट वर्दी प्रोडक्ट देता है। तो ये सारी फैसिलिटीज कस्टमर को कौन दे रहा है? रिटेलर दे रहा है। न्यू प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन, कोई नया प्रोडक्ट मार्केट में आया है तो उसकी जानकारी कस्टमर तक कौन पहुंचा रहा है? रिटेलर पहुंचा रहा है। रिटेलर बोलता है भैया आप हमारी दुकान पे आ गए ना, अब ये नया प्रोडक्ट है, ये ले लो, ये अच्छा है, बढ़िया है। After sale services, after sale services जैसे बाद में आपको पसंद नहीं आया, आपके घर तक डिलीवरी करानी है, आपको कोई प्रॉब्लम आई है प्रोडक्ट में, रिटर्न करना है, रिफंड चाहिए, कुछ भी इस तरीके की आफ्टर सेल सर्विसेज, वो सारी रिटेलर देते हैं किसको? कस्टमर को। Then provide credit facilities, customer को अगर उधार लेना है और आपका जानकार है वो, तो बीइंग अ रिटेलर आप उसको उधार पे भी दे देते हो अगर आपका नोन पर्सन है वो। अननोन है तो अननोन को तो कोई भी उधार नहीं देता, लेकिन उधार की फैसिलिटीज भी मिलती हैं कस्टमर्स को, ठीक है। उसके बाद बच्चों ये रिटेलर मैन्युफैक्चरर को या होलसेलर को क्या सर्विस देगा? Distribution of goods. आपका प्रोडक्ट जो मैन्युफैक्चरर ने बनाया है, होलसेलर ने बल्क में सप्लाई करा है, उसको घर घर तक डिस्ट्रीब्यूट कौन करता है? रिटेलर, क्योंकि कस्टमर तो रिटेलर के पास आता है ना। तो हर घर तक पहुंचाने की जिम्मेदारी, डिस्ट्रीब्यूशन की जिम्मेदारी किसकी होती है? रिटेलर की होती है। उसके बाद personal selling, retailer personally effort लगाता है। सर पर्सनली कैसे एफर्ट लगाता है? कस्टमर को कन्विंस करने की कोशिश करता है कि ये सामान अच्छा है, आप इसको खरीद सकते हो, है ना। तो पर्सनल सेलिंग में एफर्ट लगता है, बहुत सारी एक्टिविटीज करनी पड़ती हैं, मार्केट में एक अच्छी इमेज होनी चाहिए रिटेलर की, तभी तो बिकेगा। तो ये सब चीजें कौन एफर्ट लगाता है? रिटेलर लगाता है ताकि सामान बिक जाए। उसके बाद large scale operations, wholesaler bulk में क्यों उठा पाता है? होलसेलर बल्क में इसीलिए उठा पाता है क्योंकि उसको पता है कि उसके पास रिटेलर है। रिटेलर बोलेगा कि भैया आप ले आओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं बिकवाऊंगा, मेरे पास कस्टमर है, मेरे पास डिमांड है, आप सामान लाओ, हम बेचेंगे।
कलेक्टिंग मार्केट इंफॉर्मेशन, होलसेलर तक, मैन्युफैक्चरर तक सारी मार्केट इंफॉर्मेशन कौन पहुंचाएगा? रिटेलर ही तो पहुंचाएगा, क्योंकि रिटेलर सीधा कस्टमर के टच में है, बाजार में बैठा है, उसके पास जिस भी चीज की डिमांड है वो बोलेगा कि भैया इस चीज की डिमांड है, ऐसा सामान बनाओ, ये चीज चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हेल्प्स इन प्रमोशन, प्रमोशन तो समझ ही गए आप। प्रमोशन का मतलब एडवर्टीजमेंट करने में, प्रोडक्ट के रिलेटेड इमेज बनाने में, कस्टमर के घर तक पहुंचाने में, इस तरीके से ये सारी फैसिलिटीज एक रिटेलर देता है होलसेलर को। कोई भी चार चार पॉइंट्स आप इसमें से भी याद रख सकते हो। डन सर। अब आ रहा है बच्चों कितने तरीके का रिटेल ट्रेड होता है। तो जब हम बात करते हैं रिटेल ट्रेड की, तो दो प्रकार के लोग हैं जो मार्केट में बैठे हैं, जो मार्केट में ऑपरेट कर रहे हैं। सर वो कौन से दो प्रकार के लोग हैं? तो देखो हम बोलते हैं वो दो प्रकार के लोग हैं बच्चों, एक तो है इटिनरेंट्स और एक है small scale fixed shop retailers. तो सर इटिनरेंट्स कौन होते हैं? जैसे यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हो कि कोई फड़ी वाला है, कोई रेड़ी वाला है, कोई रिक्शा पे सामान बेच रहा है, कोई साइकिल पे सामान बेच रहा है, कोई सिर पे रख के सामान बेच रहा है। यानी ऐसे लोग जो कि बहुत छोटे स्केल पे काम करते हैं और जिनके पास अपनी फिक्स्ड दुकानें नहीं होती। तो इटिनरेंट्स कौन होते हैं? The traders who do not have fixed place of business, इनको इटिनरेंट्स बोलते हैं। उसके बाद दूसरे कौन से होते हैं? जिनके पास फिक्स शॉप्स होती हैं, छोटी-छोटी दुकानें होती हैं। तो this is the most common type of retailing in the market. These are retail shops that maintain permanent establishments to sell their merchandise. Merchandise का मतलब गुड्स बेचते हैं ये लोग। तो रिटेल ट्रेड में दो हैं, एक तो हो गए हमारे पास वो लोग जो इटिनरेंट्स हैं, जिनके पास अपनी दुकानें नहीं है। दूसरे होते हैं जिनके पास अपनी फिक्स शॉप्स होती हैं। फिक्स शॉप्स में कुछ स्मॉल होते हैं, कुछ लार्ज होते हैं। लार्ज में तो हम लोग डिपार्टमेंटल स्टोर्स की बात करते हैं, वो हम अभी आगे पढ़ेंगे। एक चीज और ध्यान रखना बच्चों, जितना भी मैं आपको चीजें पढ़ा रहा हूं ये मैं strictly as per latest CBSE syllabus पढ़ा रहा हूं। तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो इस साल सिलेबस में नहीं है, पिछले साल थी। तो अगर आपको कोई ऐसा टॉपिक पढ़ाया गया है जो आपको लगता है कि भैया इस पर्टिकुलर साल में तो है ही नहीं और लेकिन हमें स्कूल में पढ़ाया, तो मैंने वो पिछले साल ज़रूर पढ़ाई होगी, आप उस टॉपिक का नाम लिखना, आगे मेरा नाम लिखना, तो पिछले साल की वीडियो आ जाएगी, उसमें से देख लेना। क्योंकि इलेवेंथ में कुछ स्कूल्स ऐसा करते हैं कि जो सिलेबस में नहीं भी है वो भी पढ़ा दिया, सिलेबस चेक ही नहीं करा, तो कई बार ऐसा हो जाता है। तो अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक आपको अलग से पढ़ाया गया है तो उसका वीडियो भी आप प्रीवियस ईयर वाला देख सकते हो। ठीक है बच्चा। अच्छा जी, तो इटिनरेंट्स हो गए, स्मॉल स्केल फिक्स शॉप हो गए। अब इटिनरेंट्स कितने तरीके के होते हैं? तो इटिनरेंट्स में बच्चों आपको याद रखना है peddlers and hawkers, cheap jack, market traders, street vendors. तो मैं इनको बोलता हूं पीएमसीएस। इनको मैं क्या बोलता हूं?
PMCS। तो सबसे पहले PMCS का क्या मतलब है? PMCS, तो याद रखना एक PM है एक CS है, ये दोनों इटिनरेंट्स हैं। तो सबसे पहले P का क्या मतलब है? पैडलर्स एंड हॉकर्स। पैडलर्स का मतलब पैदल चलने वाले, हॉकर्स का मतलब जो अपनी किसी तरीके से कोई छोटी मोटी रेडी पे रिक्शा पे सामान लेके चल रहे हैं। तो लिखा हुआ है they are amongst the oldest form of retailers in the market place who have not lost their utility even during the modern times. आज भी ये चलते हैं। These are small producers और traders who carry their product on a bicycle, hand cart, cycle rickshaw और ऑन their heads, है ना। तो आप उस डायग्राम में ही देख सकते हो, कोई आइसक्रीम वाला हो गया, पॉपकॉर्न बेचते हैं, छोटी मोटी फल सब्जी बेचते हैं, तो ये सारे के सारे पैडलर्स एंड हॉकर्स में आ जाते हैं, ठीक है। दूसरे आते हैं बच्चों चीप जैक्स। चीप जैक्स कौन से होते हैं? चीप जैक्स होते हैं जो छोटे छोटे रिटेलर्स होते हैं जिनके पास अपनी इंडिपेंडेंट शॉप्स होती हैं लेकिन टेम्परेरी नेचर की होती हैं, ठीक है। वो चेंज करते रहते हैं अपना बिजनेस एक लोकेलिटी से अदर लोकेलिटी पे, डिपेंडिंग ऑन द एरिया, ठीक है। जैसे आप देखोगे कि कई बार आपने देखा होगा वो टेंट वेंट लगा के अचार बेच रहे होते हैं या शूज बेच रहे होते हैं, है ना। फिर वो कुछ टाइम बाद वहां से गायब हो जाते हैं, फिर वो कहीं और लगाते हैं, फिर कुछ टाइम बाद वहां से भी गायब हो जाते हैं, फिर वो कहीं और लगाते हैं। तो इनको हम बोलते हैं चीप जैक्स, जिनके पास अपनी इंडिपेंडेंट शॉप्स होती हैं लेकिन वो टेम्पररी नेचर की होती हैं, उनको उठा के कहीं भी ले जाते हैं, वहां स्टैब्लिश कर लेते हैं। उसके बाद आते हैं बच्चों हमारे पास मार्केट ट्रेडर्स। मार्केट ट्रेडर्स कौन होते हैं? मार्केट ट्रेडर्स होते हैं जो अपनी दुकानें खोलते हैं फिक्स डेज पे और फिक्स्ड प्लेस पे, जैसे ट्यूसडे मार्केट में हो गए, संडे मार्केट में हो गए, है ना। जैसे आप ये देख रहे हो कि ये स्टॉल लगाया हुआ है, तो इस तरीके के जो दुकानदार होते हैं इनको हम मार्केट ट्रेडर्स बोलते हैं। दस retailers who open their shops at different places on fix days और डेट्स, जैसे सैटरडेज या ऑल्टरनेटिव सैटरडेज, इनको हम लोग मार्केट ट्रेडर्स बोलते हैं। स्ट्रीट वेंडर्स कौन होते हैं? जो स्ट्रीट्स में घूम घूम के आप देखोगे रेलवे स्टेशन पे, बसेस के अंदर, ट्रेन्स में आपको सामान बेच रहे हैं, इनको हम क्या बोलते हैं? स्ट्रीट वेंडर्स। ओके, तो ये हमारे पास बच्चों चार तरीके के इटिनरेंट्स होते हैं जिनके पास अपनी फिक्स शॉप्स नहीं है। तो कौन-कौन आ जाते हैं? पैडलर्स एंड हॉकर्स जो पैदल चलने वाले हैं, मार्केट ट्रेडर्स जो ये टेंट वेंट लगा के सामान बेचते हैं, नहीं मार्केट ट्रेडर्स होते हैं जो फिक्स प्लेसेस पे मार्केट में, फिक्स मार्केट में अपनी दुकानें लगाते हैं। उसके बाद चीप जैक्स हो गए जो हमारे पास, अ, टेंट वेंट लगा के सामान बेचते हैं, और स्ट्रीट ट्रेडर्स जो आपको स्ट्रीट्स पे दिखेंगे, अ, जब जेब्रा क्रॉसिंग वगैरह आएगी तो वहां पे दिखाई देते हैं आपको, सामान बेच रहे होते हैं, या टोल पे दिखाई देते हैं, है ना। तो ये लोग होते हैं। अब आते हैं बच्चों हमारे पास small fixed shop retailers. Small fixed retailers कौन से होते हैं? जिनके पास अपनी फिक्स शॉप्स हैं लेकिन छोटे से लेवल पे ऑपरेट करते हैं।
हमारे आसपास बाजार में ऐसी बहुत सारी दुकानें होती हैं, कोई जनरल स्टोर हो गया, कोई सब्जी की दुकान हो गई है ना, वो सब फिक्स शॉप है लेकिन स्मॉल है। तो इनमें सबसे पहले कौन होते हैं? जनरल स्टोर्स। अब जनरल स्टोर्स आप जानते हो, जनरल स्टोर कौन से होते हैं जो आपके रेजिडेंशियल एरिया में मिलेंगे, उनके पास काफ़ी सारी वेराइटी का सामान मिलता है, है ना, आटा, दाल, चीनी, पेंसिल वेंसिल, स्टेशनरी भी मिल जाती है, छोटे बच्चों को कोई बैट वैट लेना है वो भी मिल जाता है। तो काफ़ी जनरल सी शॉप होती है, प्लास्टिक का सामान, बाल्टी मिल जाएगी, झाड़ू वाइपर मिल जाएगा, ये सब मिलता है। तो ये जनरल स्टोर्स वाले होते हैं, है ना, ये day to day needs of the customers में काम करते हैं। Image of the owner and his behaviour plays an important role. Owner का इमेज और बिहेवियर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अगर आपको जनरल स्टोर चलाना है। इसके बाद बच्चों स्पेशलिटी शॉप्स आती हैं। स्पेशलिटी शॉप्स कौन सी होती हैं? जो एक स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट में डील करती हैं, है ना, जैसे फिक्स्ड यूनिफॉर्म वाले हो गए, सिर्फ यूनिफॉर्म बेचेंगे, राइट, बुक्स वाले हो गए, सिर्फ बुक्स बेचेंगे। एक पर्टिकुलर लाइन में स्पेशलाइज जो कर रहे हैं, कोई ऐसी शॉप है जिसमें सिर्फ बच्चों का ही सामान मिलता है, टॉयज ही मिलते हैं, सिर्फ स्पेशलिटी शॉप है। तो जो जनरली सब कुछ नहीं बेचते, किसी ना किसी एक लाइन में स्पेशलाइज करते हैं, उनको स्पेशलिटी स्टोर्स बोलते हैं। This type of retail store is very popular in urban areas. They are specialized in the sale of a specific line of product. बहुत सारी वैरायटी ये लोग नहीं बेचते। उसके बाद स्ट्रीट स्टॉल होल्डर्स होते हैं। स्ट्रीट स्टॉल होल्डर्स कौन से होते हैं? जो कि खोखे वाले होते हैं, आप समझो, है ना, एक स्ट्रीट पे कहीं कॉर्नर पे उनका छोटा सा कोई स्टॉल होगा या खोखा होगा जिसके अंदर वो कोई पान बेच रहे हैं या सिगरेट्स बेच रहे हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स बेच रहे हैं, इस तरीके के। These small vendors are commonly found in places where the flow of traffic is heavy. Street crossings पे हो जाएंगे, काफी सारे कस्टमर्स आते हैं इनके पास और ये इस तरीके का सामान बेच रहे होते हैं, सुपारी सुपुरी, जुबा केसरी वाले हैं ये, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास second hand good shops. Second hand good shops कौन से हैं बच्चों? जो सेकंड हैंड गुड्स में डील कर रहे होते हैं। आप देखते हो सेकंड हैंड बुक्स मिलती हैं, राइट, सेकंड हैंड टायर्स मिलते हैं, सेकंड हैंड स्पेयर पार्ट्स मिलते हैं। तो जो इस तरीके की दुकानें हैं जो सेकंड हैंड गुड्स में डील करती हैं, उनको हम लोग क्या बोल देते हैं? Second hand goods shop. तो these shops deal in second hand और यूज्ड गुड्स, जैसे बुक्स, क्लोथ्स, ऑटोमोबाइल्स, फर्नीचर, है ना, इनको सेकंड हैंड गुड्स शॉप्स बोलते हैं। तो दो तरीके के हो गए, इटिनरेंट्स और फिक्स शॉप्स। फिक्स शॉप्स में स्मॉल हो गया, जनरल स्टोर्स हो गए, जनरल स्टोर्स के बाद स्पेशलिटी हो गए, स्पेशलिटी के बाद आपके पास हो गए स्मॉल स्ट्रीट, जो स्ट्रीट पे छोटी-छोटी दुकानें हैं, और उसके बाद हो गए सेकंड हैंड, ठीक है। अब आ जाते हैं बच्चों लार्ज स्केल पे, जो लार्ज स्केल पे बिजनेस कर रहे हैं। तो लार्ज स्केल पे मेनली आपको जो पढ़ने हैं वो है डिपार्टमेंटल स्टोर्स और चेन स्टोर्स। अब डिपार्टमेंटल स्टोर्स और चेन स्टोर्स पे क्वेश्चन आना तय है, सावधान इंडिया लिख लो, 100% एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। डिपार्टमेंटल स्टोर बच्चों एक इतने बड़े लेवल का स्टोर होता है जिसके अंदर हर चीज मिलती है, from a pin to an aeroplane. एक छोटी सी सुई से लेके एक एरोप्लेन जितनी बड़ी चीज आपको इस डिपार्टमेंटल स्टोर में मिल जाएगी। अगर हम बात करें ना तो इंडिया में बहुत सारे डिपार्टमेंटल स्टोर्स नहीं है, बहुत लिमिटेड है, ठीक है। जैसे हम अकबर अली इन मुंबई और स्पेंसर्स इन चेन्नई बोल देते हैं। ये डिपार्टमेंटल स्टोर के क्लोजेस्ट एग्जाम्पल्स हैं। एग्जैक्टली डिपार्टमेंटल स्टोर तो बहुत ही बड़ा होता है, बहुत बड़ा मतलब सब कुछ मिलेगा भैया, फर्नीचर चाहिए मिलेगा, किचन एक्सेसरीज चाहिए मिलेंगी, कपड़ा चाहिए मिलेगा, जूता चाहिए मिलेगा, एक इंसान को जो भी चाहिए, रेस्ट रूम चाहिए, रेस्टोरेंट चाहिए, जिम चाहिए, क्लब चाहिए, हर चीज उस डिपार्टमेंटल स्टोर में होती है। इतने बड़े लेवल पे होता है, आप समझो। तो क्या है departmental store? It is a large establishment offering a wide variety of products. अच्छे अच्छे डिपार्टमेंट्स बने होते हैं और हर कस्टमर की नीड को सेटिस्फाई करते हैं अंडर वन रूफ, ठीक है। जैसे टॉयलेटरीज के लिए, मेडिसिन के लिए, फर्नीचर के लिए, ग्रोसरी के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, क्लोथिंग के लिए, ये सब चीजें डिपार्टमेंटल स्टोर्स में होती हैं। देखो डिपार्टमेंटल स्टोर कैसे चलता है। अब मॉडर्न डिपार्टमेंटल स्टोर में प्रोवाइड ऑल द फैसिलिटीज, जैसे कि रेस्टोरेंट, टेलीफोन, रेस्ट रूम, हर चीज। मेन एम क्या होता है? मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन टू कस्टमर। ये generally heart of the city में होते हैं बच्चों। हार्ट ऑफ द सिटी का मतलब मिड ऑफ द सिटी में होते हैं, जहां पे ज्यादा पॉपुलेशन गैदर हो सके। उसके बाद डिपार्टमेंटल स्टोर में दोनों फीचर होते हैं, रिटेलिंग और वेयर हाउसिंग। ये रिटेल भी कर रहे होते हैं और स्टोर भी कर रहे होते हैं सामान। सेंट्रलाइज्ड परचेजिंग अरेंजमेंट्स होते हैं बच्चों, मतलब कि इनका एक डिपार्टमेंट होता है परचेज डिपार्टमेंट, जो सेंट्रली सब कुछ खरीदता है और सारी डिसीजन मेकिंग इनका हेड ऑफिस ही करता है, ठीक है। उसके साथ साथ ये कैसे काम करते हैं as a joint stock company. एक कंपनी होती है, कोई सोल प्रोपाइटर या पार्टनरशिप नहीं है, एक कंपनी है पूरी की पूरी जो इसको ऑपरेट कर रही होती है। अब आ जाता है बच्चों हमारे पास चेन स्टोर्स। चेन स्टोर्स कैसे होते हैं? जो सिमिलर अपीयरेंस के स्टोर्स होते हैं। सिमिलर अपीयरेंस का क्या मतलब हो गया? सिमिलर अपीयरेंस का हो गया बच्चों, जैसे फ्रेंचाइजीज होती हैं, डोमिनोज देख लो, पिज्जा हट देख लो, इसके अलावा मल्टीपल जितने भी आप देखोगे एक जैसे स्टोर्स, उनको हम चेन स्टोर्स बोलते हैं। तो चेन स्टोर्स एक नेटवर्क ऑफ रिटेल स्टोर्स हैं जो ऑन और ऑपरेट करते हैं या तो खुद मैन्युफैक्चरर्स या फिर इंटरमीडियरीज, ठीक है। इसके अंदर एक नंबर ऑफ शॉप्स होती हैं जिनका सिमिलर अपीयरेंस होता है और ये फैली होती हैं different parts of the country में। इनकी बेटा आइडेंटिकल स्ट्रैटेजीज होती है, मतलब मिलती जुलती स्ट्रैटेजी से काम करते हैं, आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स होते हैं, मिलते जुलते प्रोडक्ट्स होते हैं और डिस्प्लेज होते हैं, मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से सिमिलर। देखो डोमिनोज आप जहां देखोगे ऐसा ही दिखेगा, मैकडोनल्ड्स जहां देखोगे ऐसा ही दिखेगा। तो ये सिमिलर अपीयरेंस, हर चीज सिमिलर फॉलो करते हैं, इसीलिए इनको चेन स्टोर्स भी बोलते हैं। ओके, अब देखो चेन स्टोर के बारे में क्या लिखा हुआ है। These shops are located in fairly populous location. ये भी वहीं पे होती हैं जहां पे काफी जनता इकट्ठी होती हो। हर retailer retail shop is under the direct supervision of a branch manager. इनका एक ब्रांच मैनेजर होता है जो सब कुछ कंट्रोल कर रहा होता है। All the branches are controlled by head office. सारी ब्रांचेस हेड ऑफिस ने कंट्रोल करी होती हैं, जो पॉलिसी बनाती है और उसको इंप्लीमेंट कराती है।
प्राइस जो होते हैं वो फिक्स होते हैं और जो सेल्स है सारी की सारी वो कैश बेसिस पे होती है, तो इनके कोई भी बैड डेट्स नहीं होते क्योंकि सब कुछ किस बेसिस पे कर रहे होते हैं, कैश बेसिस पे कर रहे होते हैं। तो ये आ जाता है बच्चों हमारे पास सब कुछ चेन स्टोर से रिलेटेड। अब नेक्स्ट आ रहा है बच्चों हमारे पास एक छोटा सा टॉपिक जिसको हम लोग बोलते हैं GST, the goods and services tax. तो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स क्या है बेटा? एक इनडायरेक्ट टैक्स है। सर इनडायरेक्ट टैक्स का क्या मतलब है? देखो हमारे देश में दो तरीके के टैक्सेस होते हैं, एक है डायरेक्ट टैक्स, एक है इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स बच्चों इंडिविजुअल और कंपनीज की इनकम और प्रॉपर्टी पे लगता है, मतलब अगर कोई टैक्स इनकम पे या प्रॉपर्टी पे लग रहा है तो वो डायरेक्ट टैक्स है। जो भी टैक्स गुड्स या सर्विसेज पे लगेगा या दोनों पे लगेगा उसको गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स बोलते हैं, दैट इज जीएसटी। अब जीएसटी एक इनडायरेक्ट टैक्स कहलाता है बच्चों। इनडायरेक्ट क्यों कहलाता है? क्योंकि गवर्नमेंट ये कलेक्ट करती है डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली। जैसे इनकम टैक्स है, <coughs> अब इनकम टैक्स का क्या होता है, अगर मेरा इनकम टैक्स है तो मुझे ही देना है, गवर्नमेंट मेरे से डायरेक्टली लेगी। इनडायरेक्ट टैक्स गवर्नमेंट इनडायरेक्टली लेती है। अगर मेरा जीएसटी है, मैं क्या करूंगा, मैं बिल में उसको ऐड करूंगा, ठीक है। अगर आप कभी पिज्जा खाने के लिए जाते हो तो आप देखोगे उस बिल के अंदर पिज्जा का रेट भी होगा और जीएसटी भी आपसे ही ले रहे होंगे। वो जीएसटी आपके ऊपर नहीं लगा था, उस दुकान पे लगा था, तो उन्होंने क्या करा, आपके ऊपर लगा दिया, तो इनडायरेक्टली आपने पे कर दिया सरकार को, इसीलिए इसको इनडायरेक्ट टैक्स भी बोलते हैं। पहले इनडायरेक्ट टैक्सेस बच्चों बहुत सारे होते थे, जैसे sales tax, service tax, value added tax, excise duty और भी बहुत सारे। वो सभी टैक्सेस को खत्म करके अभी हमारे देश में वन नेशन वन टैक्स चलता है, जो कि है जीएसटी। तो क्या है GST? Is a destination based single tax on the supply of goods and services from manufacturer to the consumers and has replaced multiple indirect taxes. बहुत सारे indirect taxes को खत्म करा इसने। फर्स्ट जुलाई 2017 को आया था और इसका मेन मकसद था इजी लाइफ बना सके मैन्युफैक्चरर्स को, प्रोड्यूसर्स को, इन्वेस्टर्स को और कंज्यूमर्स को, क्योंकि बहुत सारा पेपर वर्क होता था, बहुत सारी चीज़ें होती थी, अब करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ सिंगल हैंडेड जीएसटी में होता है। GST applies to the supply of goods and services, सब पे लगता है। उसके बाद याद रखेंगे the territorial spread of GST is whole country including Jammu and Kashmir, सब पे पूरे देश में जीएसटी अप्लाई होता है। Import of goods and services is treated as interstate supplies and would be subject to IGST. इसका मतलब है बच्चों, अगर आप इंपोर्ट करते हो तो उसको इंटर स्टेट सप्लाई कंसिडर किया जाता है और उस पर आईजीएसटी लगता है। इंटीग्रेटेड जीएसटी बोलते हैं। जीएसटी तीन तरीके का है, सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी। जब भी सेम स्टेट में सामान बिकेगा, जैसे मैं यूपी में हूं तो यूपी से यूपी अगर सामान यूपी में ही बन रहा है, यूपी में ही बिक रहा है, तो सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी लगेगा।
सर ये सी और एस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट। आधा सेंट्रल गवर्नमेंट रखेगा, आधा स्टेट गवर्नमेंट रखेगा। अगर डिफरेंट स्टेट्स होंगी, यूपी से पंजाब, यूपी से हरियाणा, डिफरेंट स्टेट्स होगी तो एक ही टैक्स लगेगा, आईजीएसटी, इंटीग्रेटेड जीएसटी, ये पूरा का पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट रखती है, ठीक है। देयर आर फोर टैक्स स्लैब्स, पांच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट। चार स्लैब्स हैं, पांच, बारह, अट्ठारह, अट्ठाईस, आपको पता होना चाहिए। उसके बाद बहुत सारे मोड्स हैं जिसके थ्रू आप जीएसटी पे कर सकते हो। तो this was all about GST बेटा जी। मेन चीजें आपको ध्यान रखनी है। और इसी के साथ आपका इंटरनल ट्रेड भी समाप्त होता है। I am very much hopeful कि आप लोग अपनी एनसीईआरटीज या जो भी बुक आपको लगी हुई है उसको साथ-साथ लेके बैठे हो। मैंने आपको मेनली सारे टॉपिक्स कवर करे हैं। स्टिल कुछ अगर छुटर पुटर रह जाता है तो उसकी आप रीडिंग लगा लो, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, क्योंकि कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको सारे समझा दिए। Business studies is all about understanding and expressing yourself. Concept को समझो, बहुत अच्छे से लिख के आना, जो भी आपको उस कॉन्सेप्ट के बारे में पता है, आपको मार्क्स फुल ही मिलने हैं। ऑल राइट, तो बहुत अच्छा करो, तैयारी करो, लर्न करो और आगे बढ़ते रहो। तो मिलते हैं कल फिर और नए चैप्टर के साथ। टिल देन खूब अच्छे से पढ़ाई करो। I am gonna see you all super soon. See ya, take care, bye bye.